Hello friend, welcome to my channel Kadchi Ka Kamaal. आज हम बनाएँगे मिक्स वेज कटलेट। ये बहुत ही हेल्दी होते हैं। इसे हम बच्चों के टिफिन में भी दे सकते हैं और इसे शाम को हम स्नैक्स के तौर पे भी खा सकते हैं। तो चलिए चलते हैं मेरे किचन में और बनाते हैं ये रेसिपी।
सबसे पहले पैन में एक चम्मच तेल डालकर गरम करेंगे और तेल के गरम होते ही एक चम्मच जीरा डाल देंगे। साथ में एक टुकड़ा अदरक का, सात से आठ कलियाँ लहसुन और दो से तीन हरी मिर्च बारीक काट के उसे भी डाल देंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए हम सौते कर लेंगे। अदरक और लहसुन को जो भून के हम कटलेट में डालेंगे तो इससे कटलेट का स्वाद और अच्छा हो जाता है। मसाला अच्छे से भुन गया है। अब इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ डाल देंगे। प्याज ऑप्शनल है, अगर आप प्याज को नहीं खाते तो इसे स्किप कर सकते हैं। प्याज को भी हम एक मिनट तक भून लेंगे और इसमें हम सब्जियाँ डाल देंगे। सब्जियों में हमने बीन्स, गाजर, शिमला मिर्च, बीट और मटर डाले हैं। सब हमने आधी आधी कटोरी डाले हैं। आप अपनी पसंद से कोई भी सब्जी डाल सकते हैं। सारी सब्जियों को डाल के हम एक मिनट तक इसे भी भून लेंगे। सब्जियों को हमें सॉफ्ट करना है, इसके लिए हमने एक चम्मच नमक, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें सब्जियों को सॉफ्ट करना है, इसलिए हमें इसे ढककर पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर रख देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम सब्जियों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें चार बॉयल आलू का चोखा डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये वाले कटलेट नॉर्मल कटलेट से बिल्कुल अलग होते हैं और इसका टेस्ट भी बिल्कुल डिफरेंट होता है। मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इस टाइम पे हम इसमें आधा नींबू का रस डाल देंगे और साथ में थोड़ी सी धनिया पत्ती भी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसका कलर देखिए क्या शानदार कलर आया है। जब चोखे का कलर इतना शानदार है तो कटलेट कितने शानदार बनेंगे। मसाला बनके तैयार है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक मसाला ठंडा हो रहा है जब तक हम और तैयारी कर लेते हैं। अब हम एक बोल लेंगे और उसमें तीन चम्मच मैदा डाल देंगे। साथ में आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक स्मूथ घोल बना लेंगे। घोल को हम न ज़्यादा गाढ़ा न ज़्यादा पतला बनाएंगे। अब हम कटलेट बना लेते हैं। इसके लिए थोड़ा हाथों में तेल लगा लेंगे और कटलेट का मसाला लेके इसे दबाते हुए अपनी मनपसंद की शेप दे देंगे। अब हम इसे मैदे के घोल में पूरी तरह से इसे डिप कर लेंगे।
और उसके बाद इसमें से निकाल के हम ब्रेड क्रम्स को चारों तरफ से इसमें लपेट लेंगे। मैदा और ब्रेड क्रम्स लगाने से कटलेट बिल्कुल क्रिस्पी क्रिस्पी बनेंगे। ये देखिए कटलेट बनके तैयार है। इसी तरह हम सारे कटलेट बना लेते हैं। आप इसे दो दिन के लिए फ्रिज में स्टोर भी कर सकती हैं। कटलेट बनके तैयार है। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। एक पैन में हमने तेल गरम कर लिया है और इसमें हम कटलेट डाल देंगे। गैस की फ्लेम को हम हाई रखेंगे और एक एक करके हम इसमें तीन से चार कटलेट डाल देंगे और गैस की फ्लेम को कर देंगे मीडियम और इसे धीरे धीरे चलाते हुए पलट लेंगे और इसे डीप फ्राई कर लेंगे। अगर आप डीप फ्राई खाना नहीं पसंद करते तो इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। कटलेट फ्राई हो गए हैं, अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए इसका कलर भी कितना अच्छा आया है, लग रहा है ना क्रिस्पी क्रिस्पी कटलेट, बिल्कुल मार्केट जैसे। इन कटलेट को गरम-गरम चटनी के साथ खाने का मज़ा ही कुछ अलग है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
इसी तरह हम सारे कटलेट फ्राई कर लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली बार एक नई रेसिपी के साथ।